जय माँ लक्ष्मी दोस्तों, मेरे चैनल SUKH SAMRIDHI UPAY में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि हमारा मुख्य द्वार हमारे जीवन पर बहुत प्रभाव डालता है। ये हमारी तरक्की ना तरक्की का कारण भी बन जाता है। देखा जाता है कि कुछ हम ऐसी गलतियां कर देते हैं जिससे हमारे घर में नकारात्मकता बढ़ने लगती है, हमारे घर में परेशानियां आने लगती हैं। हमें समझ में नहीं आता हमारे घर में परेशानियां कहाँ से आ रही हैं और हमारे घर में आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब हो जाती है क्योंकि वहाँ पर नेगेटिविटी आ जाती है। वास्तुशास्त्र के हिसाब से maingate की दिशा सही है या गलत, ये पता लगाना भी ज़रूरी होता है। लेकिन अगर हम कुछ ऐसे चीज़ें भी कर जाते हैं कि maingate के आगे कुछ ऐसा कर देते हैं जिससे हमें अगर घर में परेशानियां आने लगती हैं, उससे भी हमारा वास्तु दोष लग जाता है। तो आपको बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो वास्तु के हिसाब से maingate पर नहीं करनी चाहिए, लेकिन हम ज्ञान के अभाव में ऐसा कर देते हैं। तो मैं आज आपको सभी चीज़ें बताऊंगी जिसकी वजह से हमारी माँ लक्ष्मी हमसे रूठ कर चली जाती है और हमारे घर में नकारात्मकता आने लगती है। तो आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, जिससे आपको आगे वीडियो मिलती रहे, और बेल आइकन ऑल पे कर दीजिएगा। और आप हमें बहुत अच्छा लगता है अगर आप हमें कमेंट में बोलते हैं, जय माता दी लिखते हैं, तो कमेंट प्लीज़ करना और अच्छी लगे तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Thank you. तो आगे बढ़ते हैं। जैसा कि बहुत सी ऐसी दिशा होती हैं जिसमें maingate के लिए कि परेशानियां आने लगती हैं। क्या होता है बताते हैं। तो जैसे गेट के सामने हमें क्या नहीं रखना चाहिए, गेट के सामने हमें कभी भी गंदे पानी का जमा जमाव भी नहीं होने देना चाहिए। जैसे हमारा maingate है उसके बाहर हमें गंदा पानी जमा नहीं होने देना चाहिए, उससे बैक्टीरिया तो उत्पन्न होती ही हैं और हमारे घर में धन आने की कमी हो जाती है। कभी भी हमें कांटेदार पौधे कभी भी मुख्य द्वार के सामने नहीं लगाने चाहिए। माना जाता है कांटेदार पौधे लगाने से हमारे आपसी प्यार में भी परेशानी आने लगती है और हमारे शत्रुओं की समस्या बढ़ जाती है और हमारे घर में कलेश रहने लगता है। कभी भी हमें द्वार के सामने, अपने maingate के सामने कांटेदार पौधे नहीं लगाने हैं। बहुत से लोग सुंदर दिखाने के लिए, सुंदरताई बढ़ाने के लिए अपने घर के सामने पौधे लगा देते हैं, लेकिन कभी भी कांटेदार पौधे ना लगाएं। अगर आपको पौधे लगाने हैं तो अपने maingate के सामने सुगंधित फूल वाले और तुलसा जी का पौधा लगा सकती हैं, उससे हमारे घर में बहुत तरक्की रहेगी। कभी भी कूड़ेदान को मत रखिए अपने maingate के पास, क्योंकि आसानी की वजह से कुछ लोग maingate को, maingate के पास कूड़ेदान रख देते हैं जिससे कि कूड़ा फेंका जा सके, लेकिन कभी भी maingate के पास कूड़ेदान नहीं रखना चाहिए। ये maingate जो होता है हमारे लिए बहुत माना जाता है, क्योंकि यहाँ से हमारे घर में सभी सुख सुविधाएं आती हैं। जितने घर में हमारी समस्या हैं वो सारी ख़त्म होती हैं और maingate के जरिए हमारे घर में सारी खुशियाँ आती हैं। देखा जाता है जैसे हमारे घर में कुछ सामान आता है या हमारे घर में कोई मतलब जितनी भी खुशियाँ आती हैं हमारे maingate से ही आती है और माँ लक्ष्मी भी हमारे maingate से ही आती है। तो maingate को आपको बिल्कुल साफ़ सुथरा और आपको कूड़ेदान बिल्कुल भी नहीं रखना है maingate से, जिससे हमारे हमारे आदमियों की आमदनी में परेशानी बन सकती है। तो आपको क्या करना है, आप उत्तर दिशा में भी कभी कूड़ेदान ना रखें, इससे लक्ष्मी माता रुष्ट हो जाती हैं। और आपके घर के सामने जब भी आप घर बना रहे हो तो ध्यान रखें कि आपके घर के सामने maingate के सामने कभी खंबा ना हो, क्योंकि ये भी हानिकारक बहुत होता है। बिजली का खंबा हो या किसी भी चीज़ का खंबा हो, वो हमारी तरक्की रोक देता है और हमारे घर में परेशानियाँ आने लगती हैं। वास्तुशास्त्र में सीधे सीधे लिखा है कि maingate के सामने कभी भी ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, खंबा वगैरह, बिजली का खंबा वगैरह कोई भी चीज़ नहीं होनी चाहिए। और पेड़ भी नहीं होने चाहिए हमारे maingate के सामने बिल्कुल, जिससे क्या होता है, जब भी हमारा सूर्य का प्रकाश पड़ता है तो मेन गे, maingate के सामने जो वृक्ष लगा होता है वो हमारे प्रकाश को रोक लेता है, सूर्य के प्रकाश को रोक लेता है, तो वो आने नहीं देता है, जिससे हमारे घर में नेगेटिविटी जन्म ले लेती है। माना जाता है कि जैसे सूर्य का प्रकाश पड़ता है हमारे घर की नेगेटिविटी को वो अब्जॉर्ब करके हटा देता है और हमारे घर में सकारात्मकता बढ़ी रहती है। इसलिए हमारे घर के सामने पेड़ भी नहीं होना चाहिए। हमारे हमारे घर के सामने कोई बेल भी नहीं जानी चाहिए। जैसे हमारे maingate के ऊपर से बेल बेल चढ़ती हुई जा रही होती है, वो बेल भी कभी भी चढ़ते हुए नहीं जानी चाहिए। ये भी हमारी उन्नति तरक्की को रोक लेती है और शत्रुओं को बढ़ावा देती है। कभी दहली के सामने से ऊंची सड़क नहीं होनी चाहिए। जितनी हमारी maingate की दहली है उससे ऊंची सड़क ना हो, ये भी हमारे वृद्धि को, हमारे उन्नति को रोकती है। कभी भी दूध वाले पौधे घर के बाहर ना लगाएं, ये भी बहुत गलत माने जाते हैं। और कभी गड्ढा या कीचड़ आपका हो गया है, गड्ढा उसे भरवा दीजिए, गड्ढा भी बहुत गलत माना जाता है। कहते हैं गड्ढा घर के maingate के सामने होना, कहते हैं कि गड्ढे में ही हम चले जाते हैं। और मंदिर, आपके घर के सामने मंदिर भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये भी हमारे वृद्धि को, हमारी जो आर्थिक स्थिति है उसको रोक देता है। कभी भी सीढ़ी, हमें maingate के सामने कभी सीढ़ी नहीं बनानी चाहिए और वो भी हमारी तरक्की में बाधा डालती हैं। और हाँ, जैसे हमने गेट बनवाया अपना मुख्य द्वार, सीधे मुख्य द्वार के ऊपर एक और द्वार नहीं बनवाना चाहिए, अलग दिशा में बनवाना चाहिए, वो भी हमारे वास्तु के हिसाब से सही नहीं है। और हमारे घर में वृक्ष वगैरह ऐसे होने चाहिए जो जिसमें दोष ना लगता हो। जैसे कांटेदार पौधे आपको नहीं लगाने हैं, आपको इस तरह के वृक्ष लगाने हैं जो हमारे घर में खुशहाली लाएं, ना कि नकारात्मकता लाएं। लक्ष्मी जी की तस्वीर आपको बिल्कुल भी नहीं लगानी है गेट पे, क्योंकि माना जाता है कुछ लोग लक्ष्मी जी की तस्वीर लगा देते हैं कि सुंदरता बढ़ाने के लिए या शौक में लगवा देते हैं माँ लक्ष्मी की तस्वीर। इससे क्या होता है, माँ लक्ष्मी रूठ कर चली जाती हैं। आपको माँ लक्ष्मी की तस्वीर गेट पर नहीं लगानी है, आपको माँ लक्ष्मी की तस्वीर सीधे ही अपने भगवान के मंदिर में रखनी है, वहीं पूजा पाठ करनी है। और माँ लक्ष्मी की तस्वीर जब भी रखें आप तो भगवान विष्णु के साथ रखें, क्योंकि पति पत्नी को कभी भी अलग नहीं रखना चाहिए। माता लक्ष्मी पैर दबाते हुए बहुत अच्छी तस्वीर मानी जाती है, उसे ही आप अपने घर पर, घर के मंदिर में रखें। और केले के पत्ते का बंधनवार बहुत अच्छा माना जाता है। केले के पत्ते का अगर आप बंधनवार अपने maingate पर बांधते हैं तो कुबेर सहित माँ लक्ष्मी आपके घर में विराजमान रहती हैं और आपके घर में सुख सुविधा आने लगती है और आपका घर नकारात्मकता से बचा रहता है। आपको कभी भी मुख्य द्वार के सामने कचरा नहीं फेंकना है। फूल पौधे लगाएं, आप दुर्गंध वाले फूल पौधे बिल्कुल भी ना लगाएं। आप मुख्य द्वार के सामने ऐसे पौधे ना लगाएं जिसमें से फूल अगले ही दिन या उसी दिन मुरझा जाते हों। ऐसे पौधे कभी भी maingate के सामने नहीं लगाने चाहिए। आपको maingate के सामने छोटी-छोटी घंटियां लगानी चाहिए। इससे क्या होता है, जब जब वो रिंगिंग करती हैं बेल, तो हमारी जो घर की नेगेटिविटी है वो बाहर चली जाती है और हमारे घर की उससे सकारात्मकता आने लगती है। तो छोटी-छोटी घंटियां हमारे ज़रूर maingate के बाहर लगी होनी चाहिए, जिससे हमारे घर में सकारात्मकता आती रहे, हमारे घर में पैसों की कभी कमी ना हो, हमारे घर में उन्नति बनी रहे। महिलाओं को रात के समय कभी भी चौखट पे नहीं बैठना चाहिए। माना जाता है कि जो घर की महिला अपनी चौखट पर बैठती है उसके घर की सारी परेशानियां उत्पन्न हो जाती हैं, उसके घर में नकारात्मकता आती है, माँ लक्ष्मी रूठ कर चली जाती हैं। कभी भी चौखट पे स्त्री को नहीं बैठना चाहिए, स्त्री का किसी को भी चौखट पे नहीं बैठना चाहिए। और कभी भी जूते चप्पल आपको गेट पर नहीं फैलाने चाहिए। maingate जो हमारा होता है वो माँ लक्ष्मी के आगमन के लिए होता है, वहाँ पर आपको जूते चप्पल नहीं फैला के रखने चाहिए। आपको एक तरफ कोने में करके रखें। maingate के सीधे आपको बिल्कुल साफ सुथरा रखना है। आपको कभी भी टूटा जंग हुआ हुआ ताला कभी यूज़ नहीं करना है। माना जाता है कि टूटा हुआ जंग लगा हुआ अगर आप ताला लगा देते हैं तो इससे हमारे जो घर में है वो जैसे ताले पड़ जाते हैं, हमारे मतलब भविष्य में ही ताले पड़ जाते हैं, वो हमारा भविष्य आगे नहीं बढ़ पाता, हमारे घर में परेशानियां आने लगती हैं। अगर आपके घर में भी टूटे ताले और जंग लगे हुए ताले हैं तो आप बिल्कुल भी ना लगाएं, उससे हमारे घर की तरक्की रुक सकती है, हमारे घर की परेशानियों को भी ताला लग जाएगा और वो जाने का नाम नहीं लेंगी। तो आपको ये सभी चीज़ें करनी है। अगर आप ये सब चीज़ें अच्छी तरह से करते हैं तो माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहती है। हमेशा मुख्य द्वार को साफ सुथरा रखें, साफ करके रखें और सुबह को और शाम को माँ लक्ष्मी की जरूर आराधना करें, जिससे हमारे घर में माँ लक्ष्मी का आगमन हो। और अपना मुख्य द्वार है उसे साफ सुथरा करके रखें, वहाँ पर कोई मकड़ी का जाला ना लगा हो और अच्छी तरह से साफ सुथरा होना चाहिए, क्योंकि माँ सिर्फ उसी रास्ते से आती हैं और हमारे घर में सारी खुशियाँ उसी रास्ते से आती हैं। बंधनवार आप लगाएं, कभी कभी ना कभी कभी जरूर बंधनवार लगाएं आप केले के पत्ते का, बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, बेल आइकन ऑल पे कर देना, जिससे आपको मेरी आगे वीडियो मिलती रहे। और कमेंट भी करना हमें बहुत अच्छा लगता है, आप लोग कमेंट करते हैं, इतना आप, आप प्यार देते हैं, तो कमेंट भी करना। अगर अच्छी आपको वीडियो लगती है तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना। Thank you.